नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल सरकारी नौकरी मेकर पर। आज हम आपके लिए बहुत ही मैथ के बहुत ही अच्छे सवाल लेकर आए हैं, जो कि कुछ हार्ड सवाल हैं, ठीक है। अगर आप इसे ध्यान से देखते हैं तो मैं यकीनन कह सकता हूँ आप सारे क्वेश्चन को सीख लेंगे और आप एग्जाम को ज़रूर क्वालिफाई करके आएंगे। चलिए हम अपने पहले क्वेश्चन से शुरुआत करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, एक संख्या में चौरासी की वृद्धि हो जाती है, ठीक है, चौरासी नंबर या बोल सकते हैं अंक की वृद्धि हो जाती है, तो वह संख्या का 107 हो जाता है। एक सौ वो संख्या का जो एक्स संख्या माने हम लोग, मान लीजिए उसका 107 प्रतिशत हो जाता है, तो वह संख्या क्या है, ठीक है, आपको ये ज्ञात करना है वो संख्या क्या है। तो क्लियर क्लियर आपको पता है कि इस संख्या पहले 100 होगा फिर उसमें 7 जोड़ा होगा तो वो 107 संख्या बनी होंगी, ठीक है। तो आपको यहाँ से क्या मिल रहा है कि ये जो 7 अलग यहाँ पर दिया हुआ है तो यही 7 प्रतिशत जो वृद्धि हो गया है मूल अंक है, ठीक है। 100 यहाँ हमारे पास मान लीजिए ओरिजिनल नंबर हो गया और ओरिजिनल नंबर मान लीजिए हमारे पास एक्स, मान लीजिए 100 नंबर हमारे पास ओरिजिनल हो गया जो कि 100 प्रतिशत के बराबर हो गया, ठीक है, 100 नंबर 100 प्रतिशत। यहाँ पर यहाँ पर दे रहा है क्या कि चौरासी प्रतिशत की वृद्धि हुई और यहाँ पर सात परसेंट एक्स्ट्रा दिया हुआ, तो यही सात प्रतिशत जो है वो चौरासी के बराबर होगा। तो सात प्रतिशत हमारा जो है वो किसके बराबर हो गया, चौरासी परसेंट के बराबर हो गया, चौरासी नंबर के बराबर हो गया। तो एक प्रतिशत हमारे यहाँ पर कितना हो जाएगा, तो चौरासी बटे में सात हो जाएगा, ठीक है। अगर हमें यहाँ सौ प्रतिशत चाहिए, क्या कि यहाँ पर वह संख्या क्या पूछ रहा है, वह संख्या वो ओरिजिनल संख्या क्या है, तो आपको यह बताना है। तो चौरासी बटे सात, तो इधर भी अंकिया का गुना करेंगे तो सात बटे ये बारह में चला जाएगा, तो बारह सौ हमारे यहाँ पर करेक्ट आंसर आ जाएगा। तो बारह सौ हमारा यहाँ करेक्ट आंसर हो गया। तो option number D correct answer हो गया हमारा है, ऑप्शन नंबर डी हमारे यहाँ करेक्ट आंसर हो गया, ठीक है दोस्तों। बहुत ही आसानी से मैंने आपको समझा दिया। चलिए हम अपने अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, हमारा अगला प्रश्न की ओर चलते हैं हम। हमारा अगला प्रश्न यह है, किसी संख्या का बत्तीस प्रतिशत उसकी संख्या के सत्रह प्रतिशत से 120 अधिक है, तो संख्या का आपको मान करना है, ओरिजिनल संख्या, ठीक है, ओरिजिनल नंबर का आपको ज्ञात करना है, आपको ओरिजिनल नंबर फाइंड करना है, ठीक है। तो चलिए हम अब देखते हैं कि इसमें क्या कह रहा है। तो इसमें यह कह रहा है किसी संख्या, तो अगर हम संख्या को x मान लेते हैं, ठीक है, तो x संख्या की बत्तीस प्रतिशत को, ठीक है, संख्या की बत्तीस प्रतिशत को उसी संख्या के सत्रह परसेंट सत्रह प्रतिशत अधिक जो है वो एक सौ बीस प्रतिशत है। तो अगर यहाँ घटा देते हैं हम उसी संख्या के सत्रह प्रतिशत से, तो हम हमें यहाँ पर कितना मिलेगा, एक सौ बीस मिलेगा। चलिए आइए हम सॉल्व करते हैं। तो x यहाँ पर बत्तीस में बटे में सौ माइनस यहाँ पर भी एक सत्रह बटे में सौ हो जाएगा और यहाँ पर हो जाएगा एक सौ बीस। जब हम इसे सॉल्व करेंगे इसे इधर से करके, रुकिए मैं पेन चेंज कर ले रहा हूँ तो आपको एग्जैक्ट पता चलेगा।
तो हमारे यहाँ पर सॉल्व करने पर कितना आएगा देख लेते हैं। तो बत्तीस में से जब हम सत्रह घटाएंगे तो हमारे पास यहाँ कितना आ रहा है, पंद्रह एक्स आ रहा है। पंद्रह एक्स बटे सौ, सौ बटे और यहाँ पर एक सौ बीस, ये बीस इधर जाएगा तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा हमारे दोस्तों बारह सौ, ठीक है। कितना हो जाएगा, बारह सौ हो जाएगा हमारे यहाँ पर, बारह हज़ार, बारह हज़ार यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर दो जीरो यहाँ पर एक जीरो, ठीक है। तो यहाँ से ये कट जाएगा। तो हमारे पास अब कितना निकल के आ गया, तो हमारे पास आ गया पंद्रह एक्स बराबर बारह हज़ार। तो बारह हज़ार आ गया, तो पंद्रह से ये हम जब काट देंगे तो एक्स का वैल्यू हमारे पास यहाँ पर आठ सौ आ जाएगा। तो आठ सौ हमारे यहाँ पर दोस्तों करेक्ट आंसर हो जाएगा। Option number D correct answer हमारे यहाँ पर हो जाएगा आठ सौ। चलिए अपने अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, बहुत ही आसान प्रश्न है दोस्तों। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें, शेयर कर दें, क्योंकि मैं बहुत मेहनत कर रहा हूँ आप सभी को पढ़ाने के लिए और बेहतरीन तरीके से मैं भी पढ़ा रहा हूँ। चलिए अपने अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, सोलह एक सही चार बटे प्रतिशत का सोलह सौ प्लस बारह एक सही दो प्रतिशत के आठ सौ के बराबर होता है, ठीक है। तो किसके बराबर होता है आपको ये ज्ञात करना है, किसके बराबर होता है। तो ये आपको टोटल सॉल्व करना पड़ेगा, ये आपको बनाना पड़ेगा। चलिए हम आपको बना के दिखाते हैं, बहुत ही आसानी से सिर्फ दो लाइन में आप पूरा का पूरा ख़त्म कर देंगे। जब हम इसे सॉल्व करेंगे तो सोलह चौके चौबीस होता है, प्लस एक पच्चीस बटे चार प्रतिशत हो गया, ठीक है। और यहाँ प्रतिशत को भी अभी सॉल्व करते तो नीचे में हंड्रेड हो जाएगा। यहाँ पर केस होने तो यहाँ पर सोलह सौ का हम लोग गुना कर देंगे, प्लस फिर उसी तरह से बारह चौबीस पच्चीस ऊपर नीचे दो, फिर नीचे में यहाँ पर सौ लगा देंगे, यहाँ पर आठ सौ का गुना कर देंगे हम। तो गुना करने के बाद आपको सीधा सीधा यहाँ पर क्या मिल जाएगा, यहाँ पर ये जो सौ है ये दो जीरो से कटेगा और यहाँ का चार यहाँ पर चार से कटेगा। मैं पेन चेंज कर ले रहा हूँ। यहाँ का यहाँ पर सोलह सौ में चार से कटा और यहाँ का दो जीरो यहाँ पर दो जीरो से कटा, यहाँ पर भी दो से दो कट जाएगा, यहाँ पर चार आ जाएगा। तो पच्चीस का पच्चीस से चार का गुणा हो जाएगा तो यहाँ पर शुरू में भी तो सौ बटे सौ यहाँ पर जोड़ हो जाएगा। तो सौ बटे सौ जब हो जाएगा तो दो सौ हमारे यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। ऑप्शन नंबर बी हमारे यहाँ करेक्ट आंसर हो गया। चलिए दोस्तों अपने अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। हमारा अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर थ्री, ठीक है, question number four, question number four हमारे यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फोर आ गया, ठीक है। चलिए हम अपने क्वेश्चन नंबर फोर को बना के देखते हैं कैसे बनेगा। क्वेश्चन नंबर फोर आ गया, चलिए देखते हैं। यदि रुपये सौ का तीन बटे चार भाग रुपये सौ के तीन बटे चार प्रतिशत से एक्स प्रतिशत अधिक है तो एक्स कितना है, एक्स का मान आपको ज्ञात करना है, ठीक है। तो आपको सबसे पहले दिया हुआ क्या है मैं आपको बताता हूँ इधर से। तो आपको दिया हुआ है सौ का तीन बटे चार प्रति तीन बटे चार जो है वो कितना है, ठीक है। आपको यहीं पर एक्स का ज्ञात करना है, आपको सिर्फ यहाँ बात ध्यान दीजिए, आपको यही बात को ध्यान देना है कि आपको एक्स को ज्ञात करना है।
तो यहाँ पर इंटू जब हम करेंगे तो हमारा यहाँ से कितना आ गया, पच्चीस पच्चीस तीय पचहत्तर हो गया हमारे पास यहाँ पर। तो पचहत्तर आपको ध्यान में रखना है कि यहाँ से हमारे पास कितना आ गया, पचहत्तर आ गया। यहाँ से, यहाँ से हमारे पास कितना आ गया, पचहत्तर। चलिए हम इसे देखते हैं यहाँ पर क्या कर रहा है। तो सौ का, सौ का तीन बटे चार यहाँ पर जीरो हो जाएगा। आप इसे इंटू समझ लीजिए, इंटू समझ लीजिए यहाँ पर का पर, ठीक है। चलिए देखते हैं क्या होगा यहाँ पर। तो सौ से सौ हमारे पास यहाँ पर क्या हो जाएगा, सौ से सौ गुणा हो जाएगा, तो सौ गुणे में तीन बटे चार सौ, तो चार से जीरो जीरो कर जाएगा तो तीन बटे चार हमारे पास यहाँ से आ रहा है, ठीक है। तीन बटे चार हमारे पास यहाँ से आ रहा है। तो अब देखिए हमारे यहाँ पर कितना आया था, यहाँ पर हमारे पास पचहत्तर आया था और तीन बटे चार यहाँ पर आया, और इसमें हम पचहत्तर को जोड़ के और x बटे जो अधिक प्रतिशत है, यहाँ आप ध्यान दीजिए ये यहाँ पर आया, ठीक है, इसमें हम पचहत्तर जोड़ दिए। चलिए हम आगे सॉल्व करके देखते हैं। मैं इसे ठीक से लिख दे रहा हूँ। देखिए यहाँ से आपके पास कितना आया था, पचहत्तर, ठीक है, पचहत्तर आया और तीन बटे चार फिर आपको यहाँ से आया था। फिर मैं इसमें पचहत्तर जोड़ रहा हूँ और इसका जो x का मान है वो गुणन हो जाएगा इसमें, x प्रतिशत का सौ। अब इसे जब हम सॉल्व करेंगे तो देखते हैं हमारे पास कितना आ रहा है। तो हमारे पास आएगा ऐसे पचहत्तर से पचहत्तर प्लस पचहत्तर एक्स बटे में सौ बटे पचहत्तर एक प्लस एक्स बटे में सौ। हमने यहाँ पर पचहत्तर कॉमन ले लिया तो यहाँ पर पचहत्तर आ गया। मैं दिखा देता हूँ आपको एक बार। यहाँ से हमने पचहत्तर कॉमन लिया, यहाँ पर पचहत्तर, ये हमारा मेन चल रहा है, ठीक है। तो हमारे पास कितना है, पचहत्तर एक सही एक्स बटे में सौ। अब देखेंगे हमारे पास यहाँ एक आया, ठीक है, ठीक है। अब देखेंगे कि हमारे पास इसे जब हम सॉल्व करेंगे तो एक प्लस एक्स बराबर सौ हमारे पास यहाँ पर आ रहा है, क्योंकि नीचे भी पचहत्तर था तो पचहत्तर से पचहत्तर कट गया और यहाँ पर हमारे पास एक आया था तो x बराबर अब निन्यानवे आ जाएगा। तो x से हमारे पास कितना का मान ज्ञात हुआ, x, x बराबर कितना हो गया हमारे पास निन्यानवे, ठीक है। तो x कितना है, निन्यानवे। तो क्वेश्चन नंबर फोर का क्या आंसर हो गया, क्वेश्चन नंबर फोर का हमारे पास आंसर हो गया ऑप्शन नंबर ए। चलिए अपने अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, बहुत ही अच्छा प्रश्न है ये, इसे भी हम देख लेते हैं क्या है इसमें।
इसमें हम देख लेते हैं इसमें क्या दे रखा है। बी का एक प्रतिशत, ठीक है, बी का एक प्रतिशत प्लस ए का बी प्रतिशत कितना होगा, ठीक है। तो आइए हम सॉल्व करते हैं बहुत ही आसानी से। बी गुणे में एक बटे सौ प्लस ए गुणे में बी बटे सौ, तो यहाँ पर ए बी बटे सौ आ गया प्लस ए बी बटे सौ आ गया यहाँ पर भी। तो अगर हम यहाँ पर देखेंगे तो हमारे पास यहाँ कितना आ गया, टू ए बी बटे सौ में। अगर हम यहाँ पर फिर करें तो बी इंटू टू ए बटे सौ परसेंट, तो ये परसेंट को हटा के हम यहाँ पर प्रतिशत लिख सकते हैं। तो बी का, बी का दो प्रतिशत, तो ऑप्शन नंबर ए हमारे पास करेक्ट आंसर हो जाएगा, बी का दो प्रतिशत। अगर दोस्तों आपको हमारा क्वेश्चन आंसर बहुत ही अच्छा लगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। क्या कर दें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें, शेयर कर दें, और जो लाल कलर का बटन है उसको भी क्लिक कर दें, ताकि जो नोटिफिकेशन बेल है, जब भी मैं आपके लिए मैथ का वीडियो डालूंगा तो आपको उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेगा। थैंक यू दोस्तों।